उत्राखंड के हरिदवार जनपत के रहने वाले एक इनामी बदमाश को मुरादबाद की थाना सिविल लाइंस की पुलिस ने गिरफ़तार किया है। पुलिस टीम ने आरोपी के पास से 25 ग्राम स्मैक, 4490 की नगदी वचाकू भी बरामत किया है। पुलिस उपधिक्षक प्रभारी थाना सिविल लाइंस दरवेश कुमार अपनी टीम के साथ पीएसी तिराहे पर गश्ट कर रहे थे। कि इस दोरान उत्राखंट के जनपध हरिद्वार के रूड़की के थाना सिविल लाइंस में तैनात उपनिरिक्षक नरेंदर सिंग ने उनको अफगत कराया कि रूड़की के सिविल लाइंस थाना से वांचित वपुरसकार घोशत अपरादी मुरादबाद जनपध के सिव सिविल लाइंस थाने में विभनमामलों में कई आपरादिक मुकद में दर्च हैं साथ ही रूड़की के सिविल लाइंस थाने में सिविल लाइंस थाने में प्रेस पारता कर पकले गए इनामी बदमाश के विशे में जानकारी देते हुए बताया कि एक आरोपी सिविल फादाबाद मान लिखा गया था थाना सिविल नाइंस तुरोडों के हरिदवार में वहां के विवेचक ने हमारे यहां से ओ दर्वेश कुमार को सूचना दी लिए और उसके पास से 25 ग्राम चरस उर्म चाकू बरामत किया है एक अभ्यूक्त है सत्पाल उस बंडारा जो आधर्श कलोनी मुरादाबाद का रहने वाला था इसके उपर थाना सिविल लाइन रूड की परिद्वार तराखंड में बुकदमा दर्ज था जिसमें वांचित सा इस पर पांच जार रुपए के इनाम गोसित था कल दर्वेश और उनकी थाना सिविल लाइन मुरादाबाद की टीम ने अच्छा काम करते हुए उसको गिरफ्ता किया और उसके पास से 25 ग्राम स्मैक और एक अदद नाजायज चाकू और उसके साथे साड़े चारज हजार क्या स्पास रुपए बरामत किये एक सातिर किश्म क का अपरादी है इस पर कई मुकद में रामपूर फिल लाइन में पहले से दर्ज है इसका अपरादी की दिहाश है और इससे पूश्टास की जा रही है और इसके साथ कोई और बेक्ति पाए आता है